बस ऐसे ही ये 22 तारीख वाला जो कार्यक्रम है ये भारतीय जनता पार्टी का व्यक्तिगत इवेंट है और भारतीय जनता पार्टी जो चाहे वो करे। अब मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि जो व्यक्ति ram mandir के दर्शन करने 22 तारीख को नहीं जाएगा क्या वो सनातनी नहीं रहेगा? या मुझे सनातन का ठेका लेने वाले भारतीय जनता पार्टी वाले ये बता दें कि कौन सी ऐसी व्यवस्था है सनातन धर्म के अंदर कि मंदिर ना जाने पे आप मुझे सनातन विरोधी कह देंगे, या कौन सी ऐसी आ, आ, मंत्र है जिससे आप मुझे सनातन से निकाल देंगे। अब तो शंकराचार्य जी भी नहीं जा रहे, चार चार शंकराचार्य जी नहीं आ रहे, उनसे बड़ा सनातनी तो कोई हो ही नहीं सकता, उनसे बड़ा आ, आ, सनातन का रक्षक कोई नहीं हो सकता। जब वो नहीं जा रहे और वो बाद में जाएंगे तो उनको उनको आप उनसे बड़े हो गए क्या आप, जो आप ये कह रहे हैं कि साहब जो 22 तारीख को नहीं जा रहा वो सनातन विरोधी हो गया? तो स्थिति ये है कि भारतीय जनता पार्टी अपना प्राइवेट इवेंट करेगी और मैं सिर्फ इतनी रिक्वेस्ट करता हूं कि 22 तारीख को कैमरामैन हटा दीजिए आप उस इवेंट से। उसके बाद मैं देखना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के कौन-कौन नेता वहां पे जाते हैं। मंदिर के अंदर सबसे पहले प्रवेश कैमरामैन करेंगे या वहां पे प्राण प्रतिष्ठा करने के लिए जो भी पुजारी या जो भी जा रहे हैं वो करेंगे प्रवेश। मुझे इसका जवाब चाहिए भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता से। खैर, दूसरी बात अभी पता चला, आपने बताया, पढ़ा अभी आपने कि वीएचपी कह रही है कि हमने गोली कांड को भुला दिया। बिल्कुल भुला दिया वीएचपी ने गोली कांड को, तभी तो आज भारतीय जनता पार्टी में उन नेताओं को भी न्योता मिला है जो उस समय समाजवादी पार्टी में थे जब गोलीकांड हुआ था। तो तो डेफिनेटली, क्योंकि जब वो समाजवादी पार्टी में थे तो डेफिनेटली मैं तो ये मानता हूं कि अगर अगर आपको इतना दर्द है,
जैसे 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 किसको निमंत्रण मिला है बताइए, जैसे किसको निमंत्रण मिला है बीजेपी में जो उस समय सपा में थे जिन्होंने गोली चलवाई थी, नाम लीजिए,
एसपी बघेल, एसपी बघेल जी, जो कि बताया तो मैंने एसपी बघेल, एसपी बघेल भारतीय जनता पार्टी के सांसद हैं, मंत्री हैं।
उन्हें निमंत्रण मिला है आपकी राय में?
अब मुझे, मैं दो बार बोल चुका हूं एसपी बघेल जी, है ना, तो उनको निमंत्रण मिला है ना।
निमंत्रण मिला है एसपी बघेल को?
वो जिस समय गोलीकांड हुआ था उस समय समाजवादी पार्टी के नेता थे ना, कि भारतीय जनता पार्टी के नेता थे।
नहीं, एसपी बघेल को निमंत्रण मिला है?
तो समाजवादी पार्टी के नेता थे तो वो भी उतने ही उतने ही उतन
Okay okay okay, सुधांशु त्रिवेदी, सुधांशु त्रिवेदी, नहीं, आपकी आपको आपको जानकारी मिल गई एसपी बघेल को निमंत्रण मिल गया है, मेरी जानकारी में उनको निमंत्रण शायद नहीं मिला है।
नहीं नहीं एक मिनट अमीश जी, अब 40 मिनट बाद आए हो, मैं बिल्कुल मानता हूं कि आपका शो है, आप मुझे कितनी देर बोलने दोगे, आपका हक है।
नहीं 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 नहीं, आपने अपनी बात को रखा, डेढ़ मिनट, पौने दो मिनट।
नहीं नहीं मिला है, मिला है, मिला।
ओके सुधांशु त्रिवेदी, मेक your point.
आ, पहले तो मैं इनको स्पष्ट कर दूं जनाब, चार लोग हैं तो चारों के सवाल भी हम ही से हैं, और ये चार तो आप लोग तो गठबंधन वाले हैं, एक दूसरे को दिए गए समय को गवारा नहीं कर पा रहे हैं, सीटें कैसे गवारा करेंगे ये देखने की बात होती है।
असीम वकार जी कह रहे हैं विपक्ष मुद्दे सही से नहीं उठाता, तो मुझे तो लगा आप असीम वकार जी सत्ता में ही होंगे।
दूसरी बात, आपने कहा एसपी सिंह,
सुधांशु जी,
हाँ तो ठीक है, इसका मतलब आपको लग तो ठीक है, मतलब इनका एलिगेशन हो गया
असीम वकार कह रहे हैं विपक्ष मुद्दे सही से नहीं उठाता, मुझे
नहीं,
विपक्ष की तरफ कि
लगा था
अब असीम वकार
वो मुद्दे नहीं
वो विपक्ष में है
नहीं नहीं,
सही उठा रहे थे,
और वो विपक्ष
रोहित रोहित अग्रवाल,
असीम वकार सही
को अगर कोस रहे हैं
अगर आपको असीम वकार
नहीं उठा रहे थे, विवेक
तो सत्ता में ही तो होंगे वो।
से बात करिए तो मैं असीम वकार से आपकी डायरेक्टली बात करा दूंगा, लेकिन अभी सुधांशु जी आपकी बात का जवाब दे रहे हैं क्योंकि आपने बीजेपी से तीन चार सवाल
नहीं सही उठा रहे थे, तहसीन भाई नहीं उठा रहे थे, ठीक।
नहीं नहीं, मैं तो किसी से भी
पूछे।
हाँ आप देखिए, मैं कहना चाहता हूं मान्यवर, एसपी सिंह बघेल को निमंत्रण
बात कर सकता हूं, मैं तो लोकतंत्र के अंदर ये मेरी अभिव्यक्ति की आजादी है, मैं बिल्कुल सबसे बात कर सकता
अरे
आया है, ये आपको
हूं।
पर शांत रहिए ना, अपनी बटन पे बोलिए।
कहां से जानकारी है?
सुधांशु।
किसी भी मंत्री या सांसद को सबको निमंत्रण नहीं दिया गया। दूसरा, निमंत्रण देना ट्रस्ट का काम है, निमंत्रण का किसी राजनीतिक दल से कोई मतलब नहीं है। आलोक कुमार जी ने उस संदर्भ में कहा कि हमने उस विषय को भुलाकर भी यह करने की का साहस किया, मगर साफ दिख गया कि आप उसी दौर में पड़े थे और आप तो आरएलडी के प्रतिनिधि हैं जनाब। उस दौर में आपको याद है कि मुलायम सिंह की सरकार तो बीजेपी के सपोर्ट पे थी, तब तो आप और मुलायम सिंह समाजवादी पार्टी की अस्तित्व नहीं था जनाब, जनता दल था, वीपी सिंह का जनता दल था, 180 एमएलए थे 425 की विधानसभा में, छप्पन भाजपा के थे, उनके सपोर्ट पे टिके थे। गोलीकांड के समय जब आडवाणी जी का रथ रोका था, हम लोगों ने उस समय समर्थन विड्रॉ कर लिया था और आप शायद भूल गए, मुख्यमंत्री तो बनना था चौधरी अजीत सिंह जी को, पर उस समय वीपी सिंह के साथ मिल गए थे मुलायम सिंह जी, क्योंकि उनको लगता था वीपी सिंह को कि अगर अजीत सिंह को मुख्यमंत्री बना दिया तो चौधरी चरण सिंह की लीगेसी है, इसका इनका कदम उससे बड़ा हो जाएगा। तो उन्होंने कहा मुलायम सिंह को बना देते हैं, इनको ये तो मेरे कंट्रोल में रहेंगे, पर बाद में गुरु गुड़े रहे, चेला शक्कर हो गए, वो उनसे आगे निकल गए। तो साहब उस जमाने की भी राजनीति हम लोगों को पता है, यदि आप उस दौर में जाते हैं तो अगर सबसे बड़ा धोखा किसी के साथ हुआ था तो चौधरी अजीत सिंह के साथ हुआ था। मगर आज अफसोस और हालात का, का मारापन देखिए कि आप उनकी समर्थन करने को विवश हैं। परंतु मैं एक बार पुनः कह रहा हूं, हम फिर भी किसी से बैर नहीं मानते। आलोक कुमार जी ने जो कहा है तो मैं रामचरितमानस की चौपाई कोट करता हूं, जो भगवान राम के राम राज्य के लिए कही गई, बैर न कर काहू सन कोई, राम प्रताप विषमता कोई। और मैं ये भी, यानी हम किसी से बैर नहीं, किसी से विषमता नहीं। और जिन लोगों को आपत्ति है कि मोदी जी क्यों जा रहे हैं, तो सोमनाथ का उद्घाटन किसने किया था? तो सरदार पटेल ने ही सारा इनिशिएटिव लिया था। पर नेहरू सोमनाथ जी के समय में गए थे और न नेहरू जी के वंशज आज जा रहे हैं। यानी जहां वो 75 साल पहले खड़े थे वहीं खड़े हैं। और आज एक संयोग देखिए कि पटेल जी की धरती से उठकर एक व्यक्ति आया है जो पटेल जी उस समय थे, मोदी जी आज खड़े हैं। यानी पटेल जी की विरासत के साथ हम खड़े हैं और नेहरू परिवार अपनी विरासत के साथ खड़ा है। तो देश की जनता को बहुत साफ पता है, दूध का दूध पानी का पानी है कि कौन किसके साथ खड़ा हुआ है। मगर अभी देखिए एक और मजेदार, अभी देखिए असीम वकार साहब ने कुछ और बोलेंगे, अभी कुछ और बोलेंगे या और फिरकी मारेंगे, क्योंकि अब देखिए दो लोग ऐसे बैठे हैं, अब विवेक जी बैठे हैं, इनकी पार्टी कोई नहीं है, इनको तो बस पी ना पाओ तो ढरका दो।
ठीक है, ठीक
असीम वकार जी का एक आध सांसद है, उनको भी लगता पी ना पाओ तो ढरका दो। तो यहां ज्यादातर वो लोग बैठे हैं जो पी ना पाओ तो ढरका देने वाले हैं। अब उस ढरकने के दौर में congress अपना पानी कितना संभाल के रख पाएगी, समाजवादी पार्टी कितना संभाल के रख पाएगी कि वो ढरकने ना पाए, ये देखने की बात होगी।
नहीं नहीं, एक स्टेज पे आप, आपका इससे बुरा हाल था एक स्टेज पर। हाँ।
जी जी जी, तहसीन पूनावाला कुछ ऐड करना चाह रहे हैं।
नहीं, मैं एक बात नहीं समझ पा रहा हूं सुधांशु जी की
तहसीन पूनावाला,
मैं एक लाइन में एक लाइन ऐड करते फिर आप फिर मैं सपा मैं एक लाइन मैं मैं एक लाइन
कि सुधांशु जी को इतिहास खोदने में कितना आनंद आता है और हमेशा इतिहास में ही रहने में क्यों आनंद आता है?
एक एक सेकंड रोहित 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 शांत, तहसीन पूनावाला कुछ ऐड करना चाह रहे हैं।
मैं एक ही लाइन ऐड करता हूँ, फिर रोहित भाई आप बोल दीजिए। मैं मैं अधिकतर तो वकार जी से इत्तेफाक नहीं रखता हूँ, लेकिन जो उन्होंने राम सेतु की बात की, यही बात मैं उठाने वाला था। डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी ने पार्लियामेंट में जवाब देते हुए सैटेलाइट का जो उन्होंने बताया कहा, लेकिन उसके अलावा भी माननीय सुप्रीम कोर्ट में वर्तमान चीफ जस्टिस के सामने, जस्टिस चंद्रचूड़ के सामने तीन बार वर्तमान सरकार से, मौजूदा सरकार से पूछा गया है, आप जो प्रीवियस एफिडेविट है उस पर कायम है या चेंज कर रहे हैं?
जी
और सुब्रमण्यम स्वामी जी ने कहा है कि आ, कि इसको नेशनल हेरिटेज डिक्लेयर करना चाहिए राम सेतु को। वर्तमान सरकार ने आज तक तीन बार के बावजूद इस पर कोई फैसला नहीं किया। अब फरवरी की तारीख मांग रहे। और मां सीता, मां सीता जिनका जन्म हुआ है, वो जन्म स्थान को मिथिकल बनाने वाले महेश शर्मा जी, और वहां पे मां सीता के मंदिर का निर्माण करने पर कोई इनका स्टैंड नहीं है।
ठीक, जी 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 जी, संक्षेप में, संक्षेप में, टाइम टाइम लिमिट को फॉलो, टाइम लिमिट को फॉलो करें।
जी बस।
ओके सुधांशु 30 सेकंड में जवाब, then Asim वकार।
देखिए, पहली बात मैं बहुत स्पष्ट कर दूं जनाब, वो जो एफिडेविट congress ने दिया था वो तो जब भाजपा ने विरोध किया था तुरंत विड्रॉ कर लिया था दो दिन में भाई। वो एफिडेविट अभी कहां स्टैंड कर रहा है? और दूसरी बात मैं कह दूं जनाब, जो आप कह रहे हैं Jitendra Singh ji science and technology मंत्री हैं, तो वो सिर्फ सैटेलाइट के बारे में बोल सकते हैं, कोई सांस्कृतिक धरोहर है इसके बारे में बोलेगा सांस्कृतिक मंत्री भाई।
जी
इतना नहीं आप लोगों को समझ में आता है।
जी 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 मैं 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 रोहित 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 कुछ ऐड करना चाह रहे।
साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाला केवल सैटेलाइट इमेज के बारे में बोलेगा, वो उसका
रोहित रोहित
तो तो तो
डोमेन ही नहीं है, वो डोमेन बोलेगा
आप आप असीम
स्ट्रक्चर
कल्चर मिनिस्टर।
वकार से क्या पूछ रहे थे?
है या नहीं है?
रोहित रोहित आज असीम वकार, अच्छा असीम वकार से क्या पूछ रहे थे रोहित अग्रवाल आप?
तो स्ट्रक्चर है या नहीं है? अपना स्टैंड करें।
20 सेकंड में असीम वकार से क्या पूछ रहे थे?
नहीं नहीं, हाँ, नहीं नहीं, मैं असीम वकार साहब से ये पूछ, हाँ हाँ बिल्कुल, मैं अमीश जी, मैं असीम वकार साहब से ये पूछना चाह रहा था कि आपने कहा कि विपक्ष मुद्दे सही से नहीं उठा पाता है, तो आप कब सत्ता में आए ये जनता को बताइए, क्योंकि हम तो यही समझ रहे थे कि आप विपक्ष में हैं, परंतु आप, आप कह रहे हो कि विपक्ष सही से मुद्दे नहीं उठाता, तो मुझे तो लगता है विपक्ष का पार्ट है तो मुद्दे तो उठाने की जिम्मेदारी आपकी भी है, तो आप क्यों नहीं मुद्दे उठाते हैं?
congress के साथ मिलकर अविभाजित आंध्र प्रदेश।
आपका कौन सा पैक्ट हो गया भारतीय जनता पार्टी के साथ?
ओके असीम वकार जवाब, असीम वकार जवाब।
देखिए, मैं इतना खाली कहना चाहता हूं रोहित साहब को कि उड़ता तीर मत पकड़ा कीजिए।
असीम वकार साहब, इतिहास में मत जाइएगा, अब आप वर्तमान में बात करिएगा, क्योंकि सुधांशु भाई इतिहास काफी बता चुके हैं अभी।
सुनिए सुनिए सुनिए, अरे सुनिए तो,
हाँ
सुनिए तो, उड़ता तीर मत पकड़ा कीजिए।
हाँ,
जाट आपकी पार्टी का जो वोटर है वो समाजवादी पार्टी को वोट ही नहीं देता है। समाजवादी पार्टी की साइकिल के कैंडिडेट जहां जहां थे वहां जाटों ने बीजेपी को वोट किया है,
अरे पता नहीं आप कहां कहां से लॉजिक लेके आते हो भाई साहब। ये आरएसएस कार्यालय से जो छपी हुई आप प्रतिलिपियां पढ़ते हो ना, इसको बंद कर दो असीम भाई, ये बंद कर दो ये प्रतिलिपियां पढ़नी।
वो बीजेपी को वोट किया है। और आपके जो नौ विधायक हैं, अरे सुनो, बात तो
रोहित रोहित रोहित
देखो आपने आज खुद
सुनो मेरी,
उन्होंने आपके बीच में नहीं बोला, ये
डिबेट के अंदर एक्सेप्ट किया है
अरे मेरी बात तो
ये
कि आप सत्ता के
सुनो,
शिष्टाचार नहीं है, वो आपके बीच में नहीं बोले, असीम वकार को बोलने दीजिए।
पार्ट हैं।
मेरी बात तो सुन लो। उड़ता तीर मत पकड़ा करो, तुमने उड़ता तीर पकड़ लिया।
जाटों ने बीजेपी को वोट किया और जाटों की टेंडेंसी यह है कि जहां पर हैंडपंप है वहां तो दे देंगे, वो मुसलमान का वोट ले भी लेंगे, लेकिन जहां साइकिल और पंजा होगा वहां टोटल जाट बीजेपी में जाता है। और हो सकता हो कि उत्तर में जो विधानसभा चुनाव हुआ था तो उसमें रोहित अग्रवाल का वोट भी बीजेपी को गया हो।
ये भारत,
आसिम वकार की गारंटी है कभी बीजेपी में नहीं जाएंगे, और तुम लोग की गारंटी है कि तुम कभी बीजेपी में जा सकते हो।
अरे असीम वकार साहब, आप शायद भूल गए कि एआईएमआईएम ने आपको टिकट दिया था उत्तर से, और वहां से आपने टिकट में पर्चा भरने वाले दिन आप अस्पताल में भर्ती हो गए थे।
और मैं इतना बोल रहा हूं, अरे सुनो मेरी बात सुनो, पूरी बात तो सुन लो, मेरी पूरी बात तो सुन लो, अरे मेरी बात तो सुन लो पूरी,
चंदा लेने के बाद, वो चंदा
पर्सनल अटैक नहीं,
मेरी बात,
चंदा जमा करने के बाद आप अस्पताल में भर्ती हो गए थे और वो चंदा अभी तक वापस नहीं किया आपने। आप शायद भूल गए एआईएमआईएम ने आपको
नहीं देखिए मेरे मेरे को लगता है पर्सनल अटैक
अरे मेरी बात
उम्मीदवार बनाया
नहीं।
तो सुन लो,
था लखनऊ से, और चंदा बटोरने के बाद आप आप अस्पताल में भर्ती हो गए थे पर्चा भरने की बजाय। मैंने कहा याद दिला दूं क्योंकि आप बहुत याद दिलाते हो ना, आदत है।
चलो बोल लो फिर तुम्हें जवाब दूं,
देखिए भारतीय जनता पार्टी की आदत है
बात तो
अच्छा ठीक है, जवाब
इतिहास याद
सुनो पहले पूरी,
चलिए अब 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 असीम का रोहित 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 रोहित, अभी आप बोल रहे थे कि मुझे मुझे एक भी बारी बोलने का, अब आपने पांच बारी बोल लिया, अब दूसरे व्यक्ति को भी चांस देंगे ना अपने जवाब देने का लिए।
दिलाना, आपकी आदत है इतिहास याद दिलाना, क्योंकि आप उन्हीं की कक्षा में पढ़ते हो। समस्या यह है कि आप उन्हीं की कक्षा में पढ़ते हो।
That's a fundamental.
अरे मेरी बात तो सुन लो।
ओके, शिष्टाचार यही कहता है।
जो सर अमीश भाई एक लाइन बोल रहा हूं, अमीश भाई एक लाइन बोल रहा हूं, जिस जिसने कभी भी जिसकी पार्टी और जिसके नेता ने कभी भी बीजेपी से हाथ मिलाया है उसके मुंह पर तू, और जिस नेता ने बीजेपी से, जिसके नेता
जी आसिम वकार, जी आसिम जी,
और जिसने पर्दे के पीछे
ने बीजेपी से हाथ मिलाया उसके नेता पर भी थू।
ये ये सब नहीं, ये सब नहीं,
जिसने पर्दे के पीछे सूटकेस लिया हो भारतीय जनता पार्टी से, उसके मुंह पे थू।
अरे बोलो एक बार, एक बार बोलो ना मुंह
ये सब नहीं, ये सब नहीं,
जिसने पर्दे के पीछे
से,
ये सब नहीं।
से सूटकेस लिया हो भारतीय जनता पार्टी के लिए, और भारतीय जनता भारतीय जनता पार्टी से भारतीय जनता पार्टी से पैक करके, पर्दे के पीछे पैक करके सूटकेस लेके अपनी पार्टी जो चलाता हो, उसके मुंह पे थू,
अरे मुंह से बोलो ना एक बार। जो बीजेपी के साथ रहकर मंत्री बना, जो बीजेपी के साथ रहकर मंत्री बना उस पर थू,
अरे क्यों क्यों
उसके मुंह पे
हवाड़ी हो गई,
ये सब हम कर रहे हैं?
थू।
एक सेकंड रुकिए
जो
निकल पड़े।
रुकिए, ये सब ये सब ये सब ये सब,
भारतीय जो अपने मुसलमान भाइयों के साथ धोखा करता हो और मुसलमान वोटरों का सौदा करके भारतीय जनता पार्टी को भारतीय जनता पार्टी के साथ पैक करता हो, उसके मुंह पे
अरे एक सेकंड, एक सेकंड रोहित अग्रवाल शांत शांत,
मैं तो मुसलमानों
थू।
अरे एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड,
से कह रहा हूं, मैं तो मुसलमानों से यह कह रहा हूं कि जहां भी, जहां भी आरएलडी का कैंडिडेट हो उसको वोट ही मत दो, ये गद्दार है, मुसलमानों गद्दार हैं ये।
आसिम वकार लास्ट टेन सेकंड।
जहां भी आरएलडी कैंडिडेट हो वहां बिल्कुल वोट मत दो,
अरे भाई, तेलंगाना में वोट मुसलमानों ने आपको वोट नहीं दिया।
congress को दे दो, सपा को दे दो, बीएसपी को दे दो, लेकिन अगर आरएलडी मुसलमानों जाग जाओ, ये तुम्हारे कभी वफादार नहीं है,
अरे अरे असीम भाई, तेलंगाना में मुसलमानों ने आपको वोट नहीं दिया, आप शायद भूल गए हैं। तेलंगाना में आपकी सरकार नहीं रही, तेलंगाना में आपको मुसलमानों ने नकार दिया और
अरे ठीक है ना, किसी के कहने से
ये तुम्हारे कभी
बता दिया कि आप भारतीय
वोट बढ़ रहा है ना बिगड़ रहा है,
वफादार नहीं है। मैं
जनता पार्टी के एजेंट
लेकिन लेकिन
इसके अलावा और कुछ नहीं बोलना
हो।
लेकिन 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 लेकिन
चाहता। Thank you so much.
आप भारतीय जनता पार्टी के एजेंट हो, ये तेलंगाना के मुसलमानों ने आपको बता दिया।
लेकिन विवेक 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 परेशान हो गए हैं ये गतिविधि को देखकर। विवेक पंद्रह सेकंड, विवेक पंद्रह सेकंड, पंद्रह सेकंड।
उसके आगे पार्टी नहीं है ना, तेलंगाना में ही पार्टी है ना।
आप रोहित अग्रवाल को ऑडियो डाउन करिए, ये अनफेयर है भाई। ओके विवेक जी, रोहित जी शांत, विवेक
जी देखिए, जी जी, देखिए सुधांशु त्रिवेदी जो भी कह रहे हैं तो मैं इनको रिमाइंड करा दूं, एक तो एक समय था जब इनकी दो सीटें थी, दो ही मेंबर पार्लियामेंट था, और एक ऐसा भी समय था जब वाजपेयी जी की दोनों किडनियां खराब थी और राजीव गांधी जी ने उनको सम्मान देते हुए यूनाइटेड स्टेट्स भेज करके इलाज करवाया।
जी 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 जी।
और वो भी एक, एक दिन था जब प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव थे और रिस्पेक्ट दे करके वाजपेयी जी को यूनाइटेड नेशंस भेजा गया।
Okay Sudhanshu, final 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 take.
तो जो देश का पॉलिटिकल कल्चर है, पहले सुधांशु त्रिवेदी उसको समझ लें, हाँ उसको समझ लें पहले।
Sudhanshu final take, Sudhanshu final take, Sudhanshu ten second, ten second
एक मिनट, एक मिनट,
पता नहीं ये क्या समझाने का प्रयास कर रहे हैं साहब। अगर अटल जी विदेश के दौरे पे थे तो कोई भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अगर सरकारी डेलीगेशन में विदेश के दौरे पे होता है तो ये नियमानुसार है कि उसकी भी तबीयत खराब होगी तो सारा खर्चा सरकार
जी।
सम्मान की है ऑपोजिशन के, बात उस कल्चर की है जो इस देश का है, जिसको बेच के खा गए हो 2014 के बाद।
उठाएगी। और आपने नरसिम्हा राव की बात कही तो बहुत अच्छा आपने याद दिला दिया 1995। अरे भाई अब अपने टर्न पे बोलिए। अरे भाई सोचिए कि अटल जी नेता प्रतिपक्ष के रूप में
हाँ, उस, उस टर्न की बात नहीं है, उस
चलिए मेरा मेरा।
नेतृत्व करते गए थे।
कल्चर की है।